प्रसासन और सरकार सुसासन देने की बात करती है लेकिन जिले में कितना सुसासन चल रहा है यह आए दिन देखने को मिलता है आए दिन पुलिस कर्मियों से लेकर राजस्वधिकारी कर्मचारी रिस्वत लेते गिरफतार हो रहे हैं जिन खबरों को देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितना सुसासन चल रहा है खास कर न्यायाले से जुड़े मामले में अगर घुस खोरी का मामला सामने आये तो निश्चित तोर पर सवाल खड़े हो जाते हैं कि आम जनता को न्याय कैसे मिलेगा ऐसा ही एक बार फिर एडियम कारियाले का सहायक ग्रेट बाबू 3500 की रिस्वत लेते गिरफतार हुआ है अभी हाल ही में एडियम का रीडर मनगवा में गिरफतार हो चुका था मिली जनकारी के अनुसार सिकायत करता मनीश कुमार प्रजापती निवासी बिलवा बढ़ गईयान तहसील सिर मौड ने सिकायत की थी उसे विवाह प्रमाड पत्र की आवशकता है जिसके लिए कलेक्टर कारियाले रिवा में आवेदन जमा किया है लेकिन उसे आवेदन देने के नाम पर अपर कलेक्टर सैलेंद कुमार सिंग के बाबू आज सुतोष मिश्रा के द्वारा 6,000 की रिश्वत मागी जा रही है इतना ही नहीं धंकी दी जा रही है कि पैसे नहीं दोगे तो तुम्हारा आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा जिसके बाद कलेक्टर कारियारले में लोका युक्त टीम ने उक्त बाबू आसुतोष मिश्रा को पैती सौ की रिश्वत लेते रंगे हाथ धर दबोचा है